बिस्मिल्लारमारहीम, अस्सलामु अलाइकूम, लेके आए हैं जी आज आपके लिए सर्दियों के एक स्पेशल डिश जो सब कोई बहुत पसांद आती है, गुड़ वाले चावल हम बना रहे हैं आपके लिए, ये जी हमारे पास है, तीन पाओ चावल हैं हमारे पास, हाफ के करेंगे, अब ये गरम हो जाए तो फिर मिलते हैं, पानी हमारा हम और हम बहुत है, चावल भी हरने गरम बादी से बिखवे, और गरम पानी से करना तेज आंच करने और इनको हमने 82-85 परसंट तब कुक करना है बाकि ये दम में पकेंगे चावल हमारे पांच से छे मिनड़ तक कुक हो चुके हैं और चावल को ऐसा होना चाहिए इसको हम मजीद कुक नहीं करेंगे ये दम में कुक होगा अगर आप इससे ज्यादा कुक क बनेंगे घुर दाल लेंगे और फार हैं है आफ कर पाप इसमे पानी शामिल करेंगे ज्यादा पानी आप नहीं डालना और इसको फट्ने देंगे गुर को अच्छी तरह. गुर पक चुका है, अब हम इसको चान लेंगे, क्योंकि इसमें मटी होती है, तो इसको लाजमी चान के आप इस्तमाल करें, किसी भी कपड़े से या जाली से, किसी से भी आप इसको, और नीचे वाला बिल्कुल न डालें, उसमें रेत होती है, गुर को चानने के बाद, हम इ अची तरह, अपाइल लेने, और इसके बाद, हम इसमें तीन से चार अदर लेची सबज, और लोंग शामिल करेंगे, तीन से चार लोंग हैं इसमें, अच्छी से खुश्च्बु जब आने लगे, तो फिर हम बाकी चीदें शामिल कर लेंगे, साथ हमिसमें सौफ शामिल कर साथ किश्मी शामिल चाद करनेंगे। जो कुल्फन करनेंगे। गुर्ट चाद लिया है यह भी स्थासुल करनेंगे। 3 पऊ चाल गुर्ट के साथ 1-2 किश्मी बएगा स्वमया पातों और थे करनें। गुर डालने के बाद थोड़ी देर कुक करके इसमें चावल शामिल करने ने जो हमने बॉइल तरके रखे हुए थे अच्छी तरह चावलों को गुर के साथ मिक्स करने के बाद ये अक रोड गिरी हमने 5-7 अक रोड लेएं, जिनको बारी ही कमने हाथों से ही मसल के छोटे का लिए टुकड़े तो ये डाल के हम इसको तक्रीबन 10 मिनट के लिए दम लगाएंगे चावल हमारे त्यार हो चुके हैं इनको दम आ चुका है अब हम इनको दिश आउट करते हैं आप देख सकते हैं कि कितना शांदार सा आमारा जवायती मीठा त्यार हुआ है चावल हमारे गुड़ वाले त्यार हो चुके हैं लाजमी आपको पसांद आये होंगे आप लाजमी ने ट्राइ करें अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें शे